दोस्तों टीवी इंडस्ट्री में बेहत ही कम समय में सफलता को साथवे आसमान को छुना आसान बात नहीं है लेकिन इसे मुम्किम कर दिखाया है अभी नित्री प्रियंका चाहार चौधरी ने जो कि इन दिनों सीरियल उदारिया में तेजो का मुख्य किरदार अदा कर रही ह और अपनी ब्रिलियंट आक्टिंग से दर्शकों का खूब दिल चीत रही है यहीने इबलकि इससे पहले भी यह जो सीरियल का हिस्सा बनी है उसमें भी इनोंने अदाकारी का ऐसा जल्वा बिखे रहा है कि दर्शक भी इनके आक्टिंग की तारीफ करते खुद को रोक नही आक्टिंग के मामले में करारे की टुक कर दे रही है जी हा बिलकुल सहीं सुन रहे है ए आप और एसलिए आज के हमारी millones कराईंगी जिचनें आप इनके मामले में टकर देती है प्रियंक च़हर चौदरी तो पने रही है वीडियो के अन तक करते हैं वीडियो की अगिंडार निभाति नजर आरह है बता दे कि इहें भी आक्टिंग के मांले में टककर दे रही है प्रियंका चोहर चोतरी और वह इसलिए क्यों कि 33 प्रकाष आक्टिंग में हमेशा के ख्योडर देखने को मिलती है जब है प्रियंका क्योंकि इशा Malwya के मताबिक इनके नेचरल और इसले में हमें खिस नीकिक लेगं को देखने को मिलता है दर्शुख हमेशा इशा Malwya से प्रियंका की एक्टिंग के लिए एक्साइटेड रहते है नमबर तीन हिना खान क्यों चौक गया ना अभी लेकिन ये सच है कि टीवी इंडस्ट्री की एक्सपीरियंज एक्टरस हिना खान को भी प्रियंका चाहर चौधरी अपनी एक्टिंग से टकर देती है जिसका अंदा जो आप सर्फ इस बास से लगा सकते हैं कि जहां हिना खान को अभी अपने सीन के परफेक्टली पर उताने के लिए कई शौट लेने पड़ते हैं तो वह ससुराल सिमर का टू सीरियल में देख रहे हैं और बात करें कि प्रियंका चौधरी ने इन्हें एक्टिंग के मामले में कैसे टकर दी है तो बता दे कि राधिका मुथुकुमार को अपने किरदार में ढ़लने के लिए काफी वक्त लगता है जिपकि प्रियंका चाहर चौध चौधरी चुटकियों में अपने किरद्यार में धर जाती है और उन्हें निभाने की साल साथ उन्हें खुल कर जीती भी है जिनमें हमें न्यू आक्टिंग स्कल्स भी देखने को मिलती है और इनी सब खूपियों की वज़र से इन्होंने राधिका मुथुकुमार को भी ब कुले